नमस्कार, आप देख रहे हैं khas mulakat और आपके साथ मैं हूं आशीष तिवारी। khas mulakat में आज एक ऐसी शख्सियत से आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं जो कि यूपी सरकार में लगातार दूसरी बार राज्य मंत्री हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद है राज्य मंत्री ठाकुर Dr. Raghuraj Singh जी। रघुराज सिंह जी, बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में।
धन्यवाद धन्यवाद आशीष तिवारी जी।
जी रघुराज सिंह जी, यूपी सरकार में लगातार राज्य मंत्री हैं, श्रम विभाग का जिम्मा आपके पास में है और यूपी स्टेट में रोजगार को लेकर के समस्याएं थी और अभी भी रोजगार एक सबसे बड़ी चुनौती है, तो कैसे आपका डिपार्टमेंट इस संबंध में काम कर रहा है?
देखिए, उत्तरप्रदेश जो है 25 करोड़ की आबादी का प्रदेश है, इस कारण समस्या थी, लेकिन अब हमने समस्याओं का निराकरण किया है। करीब करीब हम लोगों ने 50 लाख लोगों को रोजगार दिया है, 50 लाख लोगों को नौकरी दी है, यानी 1 करोड़ लोगों का समायोजन किया है। दूसरा, कोरोना के बाद हम लोगों ने स्वरोजगार पर ज़्यादा ध्यान दिया। जैसे 10,000 रेहड़ी पटरी वाले जो 10,000 से 25,000 रुपये आसानी से जिनको लोन मिल सकता है, तो उनको हमने स्वरोजगार से जोड़ा, क्योंकि 25 करोड़ को सबको दे नहीं सकते। पूरे भारत में 18 करोड़ लोग हैं जो कि सीधे सीधे गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट के सर्वेंट हैं। सबको नहीं, कभी नहीं दे सकते, कोई भी सरकार नहीं दे सकती। लेकिन हमने उत्तरप्रदेश को, चूंकि भारत का एक छठा हिस्सा है, विश्व का भी छठा कंट्री के रूप में है, 25 करोड़ आबादी बहुत होती है, और उस नाते हमने सबको स्वरोजगार से जोड़ा। आदरणीय yogi adityanath जी 24 घंटे में से 20 घंटे काम करते हैं, जैसे आदरणीय हमारे प्रधानमंत्री काम करते हैं, सेम उसी तर्ज पर इतनी मेहनत करते हैं और दिनों रात मीटिंग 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 रहती है, जिससे कि हम निराकरण कर सकें। जैसे कि आपने देखा होगा, उत्तरप्रदेश पहले दंगा प्रदेश कहा जाता था, उत्तरप्रदेश पहले जातिवादी का प्रदेश कहा जाता, उत्तरप्रदेश को डकैत चोरों का प्रदेश कहा जाता, लेकिन आज आदरणीय yogi adityanath जी के नेतृत्व में उत्तरप्रदेश की मिसाल पूरे भारत में और विश्व में। आपको कहूं, ऑस्ट्रेलिया की जब कोरोना हुआ तो वहां पर 2.5-3 करोड़ की ऑस्ट्रेलिया की आबादी है, और वहां के प्रधानमंत्री ने डिमांड की थी कि योगी जी को हमको 1 साल उधार दे दो। तो आदरणीय योगी जी का जो है मैनेजमेंट, जिसको कहा जाए मैनेजमेंट जिस तरीके का है, उसके कारण उत्तरप्रदेश उत्तम प्रदेश बन गया है। और 32 लाख करोड़ का इन्वेस्टर्स मीट में विश्व से 42 कंट्री, भारत के 32 स्टेट ने हिस्सा लिया, जिसमें पहली बार उत्तरप्रदेश 32 लाख करोड़ का इन्वेस्टर मीट में इन्वेस्टर कर रहे हैं। 22 लाख करोड़ हमारे यहाँ आ चुका है।
आदरणीय योगी जी ने कोई भेदभाव, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। जैसे कि मेरे विभाग में, श्रम विभाग में दो लाख पैंसठ, गत टर्म में हमने दो लाख पैंसठ हजार कन्याओं का विवाह किया है, जिसमें पैंसठ हजार मुस्लिम कन्या और दो लाख में सारे बिरादरियां हैं। तो ये लगा लीजिए कि हमारा सोच ये नहीं है कि मुस्लिम को नहीं देंगे, कि हिंदू को नहीं देंगे, कि सिख को नहीं देंगे, ईसाई, हमारा सोच ये नहीं। हमारा सोच है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। हम उस व्यक्ति से नाराज होते हैं देश का खाए और विदेश की गीत गाए, या पाकिस्तान के गीत गाए या चाइना के गीत गाए, हम लोग वो हमारा दुश्मन है, हमारा हिंदुस्तानी हमारा कोई दुश्मन नहीं है। तो ये हमारी सोच है, बड़ी स्पष्ट है, क्योंकि हिंदुस्तान है तब हम हैं। तो हिंदुस्तान ने विश्व में शासन किया है, विश्व को संदेश दिया है, और हिंदुस्तान में भी उत्तरप्रदेश जो उत्तम प्रदेश है, काशी विश्वनाथ में हमारी शिव भगवान ने माँ पार्वती को संदेश दिया था कि आज से मैं सृष्टि की रचना करने जा रहा हूँ। तो तब से प्राचीन विश्व की प्राचीनतम नगरी काशी विश्वनाथ है, जहां से शिव भगवान ने माँ पार्वती को संदेश दिया कि आज से सृष्टि की रचना होगी और ऐसे प्राणी रहेंगे जैसे कि आप अगर चार बहन भाई और चारों का डीएनए अलग है। भगवान की इंजीनियरिंग आज तक कोई फेल नहीं कर पाया और न कर पाएगा और न कोई जीव डाल पाएगा। तो इसलिए उत्तरप्रदेश उत्तम प्रदेश इसलिए कहा जाता है, भगवान राम, भगवान कृष्ण वहां जन्म लिया और अपने गौतम बुद्ध की जो स्थली है वो भी हमारे आपके उसी में है, उत्तरप्रदेश में। तो इसलिए हमारा कहने का तात्पर्य उत्तरप्रदेश ने विश्व को संदेश दिया है। आज नासा में देख लेंगे तो भारत के 65% साइंटिस्ट हैं और जिसमें उत्तरप्रदेश के अधिकांश हैं। तो हमने उत्तरप्रदेश को उत्तम प्रदेश बनाने की सोच भावना से काम किया है। पहली सरकारें बसपा सपा लूटो खाओ आंदोलन होता था। आदरणीय योगी जी ने कहा है कि देखिए जिसका जो हक है उसको पूरा मिलना चाहिए, उसमें कोई कोताही नहीं हमको बरतनी चाहिए, न हमको अपना और तेरा करना चाहिए, कि हमारे लिए सब उत्तरप्रदेश के वासी हैं, सबकी व्यवस्था, सबके चुस्त दुरुस्त हम रखना, उनके भोजन पानी की चिंता, जैसे भारत सरकार आज तक पूरा <clears throat> कोरोना काल से भी राशन फ्री दे रही है। ऐसे ही आदरणीय योगी जी ने एक आदेश किया था कि उस समय जब भोजन की मारा मारी थी तो एक हजार रुपये पर मजदूर, हमने कोई बिरादरी नहीं देखी, हमने कोई धर्म नहीं देखा, हमने कोई पंथ नहीं देखा, हमने कोई जात मजहब नहीं देखा, हमने सबको जिसका रजिस्ट्रेशन डेढ़ करोड़ एक करोड़ छप्पन लाख लोगों का रजिस्ट्रेशन मेरे विभाग में, सबको एक एक हजार रुपये प्रतिमाह, क्योंकि राशन फ्री मिल रहा था लेकिन सब्जी के लिए कुछ नहीं था उनके पास। तो ऐसी परिस्थितियों में उत्तम प्रदेश बना, उत्तरप्रदेश उत्तम प्रदेश बना। अब विरोधियों की बात सुन लीजिए, विरोधियों को तो कुछ ना कुछ कहना है, क्योंकि ये इतने ही अच्छे थे तो दोबारा रिपीट क्यों नहीं हुए, मैं उनसे पूछता हूं। तो इस बात के लिए मैं तो कहता हूं कि अखिलेश जी हमारे उत्तरप्रदेश के पप्पू हैं और देश के पप्पू हमारे राहुल गांधी हैं। हम तो चाहते हैं कि वो राष्ट्रीय अध्यक्ष कांग्रेस के बने रहें और बढ़िया है हमारे लिए तो, क्योंकि वो हमारे लिए जो जितना बोलेंगे उतना हमारे लिए लाभ होना है, क्योंकि देश की संस्कृति को वो जानते नहीं, देश की संस्कृति से उन्हें कोई मतलब नहीं, देश की वो जौ की बाल नहीं जानते, गेहूं की बाल नहीं जानते, भुट्टा कैसे पैदा होता उनको ये नहीं पता, मिर्च लाल होती है कि हरी होती है उनको ये जानकारी, प्रैक्टिकल उनको कोई जानकारी नहीं है। ठीक है, राजा के घर में पैदा हुए, राजा बन गए, तो चाहे जो बोल देते हैं। हम लोग सोच के समझ के बातचीत करते हैं और हम लोग सोच समझ के बताते हैं, क्योंकि समाज, ये हिंदुस्तान ने विश्व को संदेश दिया है। बयालीस सौ साल पहले यहूदी पंथ बना, साढ़े बत्तीस सौ साल पहले आपका जैन पंथ बना, साढ़े अट्ठाईस सौ साल पहले बुद्धिस्ट पंथ बना, साढ़े बाईस सौ साल पहले क्रिश्चियन पंथ बना, साढ़े चौदह सौ साल पहले मुस्लिम पंथ बना, तीन सौ तिरपन साल पहले रिसेंटली खालसा पंथ बना। ये सब सनातन धर्म से ही है। There is no meaning about धर्म, धर्म की कोई व्याख्या नहीं है। इंग्लिश के छब्बीस अक्षर हैं, हमारे बासठ और चौसठ अक्षर हैं संस्कृत के, और हमारे हिंदी के छप्पन अक्षर हैं। तो इसलिए ये कंपैरिजन जो करते हैं, डियर माने हिरण भी हो गया, डियर माने प्यारा भी हो गया, तो इसलिए इंग्लिश तो टूटी फूटी लैंग्वेज है। किसी इनको जब आक्रांताओं ने ये लैंग्वेज चलाई तो विश्व में चल गई, ठीक है, लेकिन हिंदी का कहीं कोई जोड़ नहीं है, कोई तोड़ नहीं है हिंदी का। हिंदी में देखिए हमारे हिंदुस्तान में बुआ है, फूफा है, चाचा है, चाची है, ताऊ है, ताई है, दादी है, दादा है, नाना है, नानी है, ये हमारे सारे व्यवहार में हैं हमारे, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो क्रिश्चियन हो, हमारे यहाँ सारी व्यवस्था। वहाँ पर क्या है, विदेश में आप जाओ, कहाँ की ईंट कहाँ का रोड़ा, भानुमति ने कुनवा जोड़ा, क्योंकि वहाँ पर सब लोग जो हैं अंकल हैं, सब लोग आंटी हैं, बात खत्म हो गई, तो रिश्ता तो है नहीं ना। हमारे यहाँ भात भी देंगे, छोचक भी देंगे, अपनी बहन की हम शादी भी करेंगे, अपने भाई की छोटे की शादी करके लाएंगे, तो कितना सम्मान हमारे समाज में। ये केवल विश्व में हमारी ही समाज ऐसी है, भारत में, भारत की समाज ही ऐसी है जो कि विश्व को हम लोग संदेश देते हैं। शांति की स्थापना हम लोग ही करते हैं। हमने कभी किसी पे आक्रमण नहीं किया, आक्रांताओं ने आक्रमण किया, उसको हमने जवाब दिया, मुंह तोड़ जवाब दिया। हमारा इतिहास रहा है। इसलिए मैं आपके माध्यम से तिवारी जी यही कहूंगा कि वो Rajasthan को बचाना है। आज देखिए कहीं जोधपुर में वो चौदह साल की बच्ची को मार दिया और उसको बलात्कार किया, बलात्कार करने का भट्टे में झोंक दिया। ऐसी स्थिति तो यूपी में हुआ करती थी, अब वो Rajasthan में होने लगी है, बड़ी शर्म की बात है। इसलिए मैं तो Rajasthan वासियों से हाथ जोड़ के निवेदन यही करूंगा, इस राक्षसी सरकार को तत्काल उखाड़ फेंकें, भारतीय जनता पार्टी को स्थापित करें, जिससे कि आप अपना आ, सम्मान, अपना धर्म, अपना पंथ सब बचा सकते हो। नहीं तो ये लोग जो भेड़िए लोग सब खा जाएंगे, इसको खत्म कर देंगे, आपकी संस्कृति को खत्म करना चाहते हैं। जैसे ओबामा ने अपनी किताब में लिखा था कि सोनिया गांधी अगर दस साल और सरकार में रहती तो हिंदुस्तान इस्लामिक कंट्री हो जाता, ये उन्होंने अपनी किताब में लिखा है, वहां के पूर्व राष्ट्रपति अमेरिका के। तो इसलिए मेरा आपके माध्यम से Rajasthan की जनता से, विशेष करके अपील करना चाहता हूं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाएं और बहुमत के आधार पर बनाएं, जिससे जैसे आज आदरणीय योगी जी कोई भी फैसला ले लेते हैं और यहाँ जब बहुमत की सरकार होगी तो कोई भी फैसला आसानी से लिया जा सकता है। और देश की जनता से भी आपके माध्यम से अपील करूंगा, आदरणीय मोदी जी देव, देव योनि के रूप में, देवता के रूप में पुरुष बन के आए हैं। आदरणीय योगी जी देवयोनि के रूप में, देवताओं की योनि से आके पुरुष के रूप में, मुख्यमंत्री के रूप में बैठे। ये दोनों नेता विश्व के ऐसे नेता हैं कि इनको कोई स्वार्थ नहीं है, अपना स्वार्थ नहीं, जिसमें अपना स्वार्थ ना हो, समाज हित में काम करता हो, <coughs> उससे बढ़िया कोई हो नहीं सकता। इसलिए समाज के हित में काम करने वाले 24 घंटे यही नेता हैं। न योगी जी ने एक दिन की छुट्टी ली और न ये नौ साढ़े नौ साल में आदरणीय प्रधानमंत्री ने एक दिन की छुट्टी ली। पहले प्रधानमंत्री पिकनिक पर जाते थे, पंद्रह राजीव गांधी जी पंद्रह दिन एक महीना पिकनिक पर मनाया करते थे, सब प्रधानमंत्री पिकनिक पर जाते थे। लेकिन हमारे यहाँ कोई पिकनिक का सिस्टम नहीं है, क्योंकि हमारी जनसेवा ही सेवा है, यही हमारी भगवान है, यही हमारे देवता हैं, यही हमारे मूल आधार हैं, ये हमारी सोच है, ये हमारी भावना है।
जी बिल्कुल, आ, लेकिन आपने ये सारी बातें बोली, फिलोसफी से आपने डॉक्टरेट भी कर रखी है, लेकिन अगर राजनीतिक मुद्दों की बात करें तो यूपी की बात करें, यूपी में विपक्ष लगातार हमलावर रहता है कि वहाँ बेरोजगारी एक बड़ा मुद्दा है, लोग सुसाइड कर रहे हैं, उनको रोजगार नहीं मिल पा रहा है, लोग मारे मारे फिर रहे हैं। तो श्रम विभाग को आप डील कर रहे हैं, ऐसी कौन सी योजनाएं हैं और लगातार दूसरी बार जनता ने आपको सत्ता सौंपी है, तो कौन से ऐसे काम हैं जो आने वाले दिनों में भी देखने को मिलेंगे?
देखिए, 32 लाख करोड़ का जो हमारे यहाँ इन्वेस्टर मीट में इन्वेस्ट हो रहा है, वो सब किसके लिए हो रहा है? जनता के लिए हो रहा है ना। तो इसलिए जो विपक्षी नेता बेरोजगार होगा, ये बात सही है, ये आपकी बात मैं सहमत हूं कि विपक्षी नेता जो पप्पू हैं, अखिलेश बाबू, वो बेरोजगार हो गए और छोटे मोटे दल वो सब बेरोजगार हो गए, क्योंकि आदरणीय योगी जी सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास कर रहे हैं, इसलिए जनता उनके साथ जुड़ी हुई है। अब ये बेरोजगार इसलिए हो गए, इनको कोई लूट मार नहीं करने की, क्योंकि आपने देखा होगा एक टाइम में जब वो घर खाली कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट के निर्देश अनुसार, तो टोटी भी खोल के ले गए थे, तो आप लोगों ने लिखा था, मैंने तो नहीं लिखा, और सत्य घटना थी, कोई वैसी घटना तो थी नहीं। तो ऐसे ऐसे मुख्यमंत्री उत्तरप्रदेश में बने, अब वो स्थिति नहीं है। आदरणीय योगी जी जो है उत्तरप्रदेश में तखत पर सोने वाले हैं और चार जोड़ी कपड़े हैं उन पर, वो तो कहते हैं कि भैया मैं तो समाज के लिए जीता हूँ, समाज के, समाज के लिए कार्य करता हूँ। ये लोग स्वयं के लिए काम करते थे। विपक्षी जो नेता बेरोजगार जो हुए हैं, जैसे अभी आपने कहा 24 दल जो भारत के इंडिया बनाया, ये, ये इंडिया ही चाहते हैं, हिंदुस्तान नहीं चाहते। हम लोग हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं, क्योंकि हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान रहना चाहिए, भारत है, भारत रहना चाहिए, क्योंकि यही हमारा मूलभूत आधार है। आपने देखा होगा कल परसों राबड़ी देवी अपने घर में ताजिया को लाके आपने देखा होगा पूजा कर रही हैं। सावन के महीने में शिव भगवान पे पूजा नहीं की, ताजिए की पूजा केवल इसलिए कर रही हैं कि मुस्लिम वोट मिल जाए। केवल ये वोट के सौदागर हैं ये लोग, 24 दल 22 दल जो मिलके वोट के सौदागरी कर रहे हैं, क्योंकि इनकी सबकी जांच हो रही है और जांच न हो इस कारण ये चोर चोर लुटेरे भैया इकट्ठे हुए हैं क्या। लेकिन मोदी जी, हमें तो और लाभ हो गया, ये सारे इकट्ठे हो गए, एक एक करके लड़ना पड़ता, अब हम इकट्ठा लड़ेंगे तो इसलिए हमें तो और लाभ हो गया है। इनके पराजय होगी। आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में 400 प्लस एमपी आएंगे भारत में पुनः तीसरी बार। आपके सबके आशीर्वाद से, जनता जनार्दन के आशीर्वाद से सरकार बनेगी, पुनः विश्व गुरु बनने की ओर है। आज विश्व की तीसरी अर्थव्यवस्था बन गई, ये कभी बना नहीं पाते, क्योंकि ये तो अपने ही व्यक्ति को करोड़पति अरबपति। वाड्रा क्या थे, आज डेढ़ लाख करोड़ के प्रियंका वाड्रा क्या थी, एक, ए, एक लाख पैंसठ हजार करोड़ की हो गई। विदेशों में इन्होंने धन भेज दिया, पूरा हरियाणा लूट के फेंक दिया। तो बेईमानी इनकी नहीं हो रही, बेईमानी नहीं होने दे रहे आदरणीय मोदी जी, इसलिए इनकी आंख के किरकिरे हैं। आदरणीय मोदी जी, मोदी जी ने किसी की भैंस नहीं खोली, किसी की गाय नहीं खोली। आदरणीय मोदी जी ने, मोदी जी ने ईमानदारी काम किया है। अब वो चूंकि जो एजेंसियां इनसे डरती थी, अब वो एजेंसियां सारी एक्टिव हो गई हैं, सब काम कर रही हैं। जिसका जो काम है, जिसके लिए जो तनख्वाह ले रहा है, उनको अपना काम करना चाहिए, चाहे एनआईए हो चाहे आईबी हो, सब अपना अपना काम कर रहे हो, करना चाहिए, क्योंकि तनख्वाह भारत सरकार हमारे आप सबके टैक्स से पैसा ले रहे हैं ना वो लोग। तो ये सब काम हो रहा है, जांच हो रही है। पहले ये लोग आतंकवादियों को लाते थे, बुला के आतंकवाद कराते थे। जिस दिन से मोदी बने साढ़े नौ साल हो गए, <coughs> आज तक कोई आप बता दो कहीं कोई ऐसा ब्लास्ट हुआ हो जैसे पहले कनाट प्लेस में ब्लास्ट होता था, आपके दिल्ली में उसमें ब्लास्ट होता था, आपका आ, वो स्थान मैं भूल रहा हूं, तो कई जगह ऐसे ब्लास्ट होते हैं, मुंबई में ब्लास्ट हो रहा है, सब जगह ये ब्लास्ट केवल इसलिए जनता को टेररिस्ट के माध्यम से दबाव बना के वोट पाना और फिर हिंदुओं की विशेष करके बेइज्जती करना, इनका सोच स्वभाव बन गया था। लेकिन अब हिंदू इस देश का जाग चुका है, आदरणीय मोदी जी के साथ है। हम किसी का आ, आ, मान मर्यादा को भंग नहीं करते, परंतु जो हिंदू हित की बात करेगा वही देश पे राज करेगा। उसी नाते आज हमारे योगी जी उत्तरप्रदेश हैं, उसी नाते आज आदरणीय प्रधानमंत्री देश के प्रधानमंत्री हैं। इसीलिए आपके माध्यम से यही संदेश दूंगा, यही निवेदन दूंगा पूरे भारत के आ, हमारे भाग्य विधाताओं से कि पुनः मोदी जी को स्थापित करें। योगी जी आपने स्थापित कर ही दिए।
आम जनता और विपक्ष का एक और आरोप है कि महंगाई से जनता त्रस्त है, दो सौ रुपये किलो टमाटर मोदी जी ने कर दिए हैं। पेट्रोल डीजल की बात करें, Rajasthan में भी आप दौरे करते हैं, Rajasthan में भी आप आते हैं, पूरे देश भर में भी आप भ्रमण करते हैं।
पेट्रोल डीजल की जो रेट है, कच्चे तेल की कीमतें कम हुई हैं लेकिन वो रेट बढ़ी हुई है, उसका लाभ नहीं।
देखिए, Rajasthan में दस बारह रुपए ज्यादा है हमारे उत्तरप्रदेश से। हमारे उत्तरप्रदेश से लोग डीजल पेट्रोल लाते हैं, भर के लाते हैं टंकी। वो आपके मुख्यमंत्री गहलोत जी ने कर रखी है, हमने तो की नहीं है। हमारी सरकार आएगी तो उत्तरप्रदेश और Rajasthan के बराबर कर देंगे, क्योंकि देखिए विकास के लिए पेट्रोल डीजल पे टैक्स लगना तो मजबूरी है, लेकिन बेइंतहा टैक्स लगना ठीक नहीं। महँगाई की बात कर रहा हूँ, तीन सौ रुपये किलो आटा पाकिस्तान में है, रोटी नहीं मिल रही। आज यहाँ पर कोई व्यक्ति भूखा शाम को नहीं सोएगा, भूखा उठ तो सकता लेकिन सो नहीं सकता। आदरणीय मोदी जी ने साढ़े चौरासी करोड़ लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट राशन दिया है। हम लोगों ने उत्तरप्रदेश में एक एक हजार रुपये प्रत्येक घर हमने दिया है। तो इसलिए ये कहना महँगाई है, विश्व की महँगाई, यूके, रशिया और यूक्रेन का जो आपस में युद्ध है उसका भी इफेक्ट है और विश्व पे हमारे पास नहीं। हम तीसरी अर्थव्यवस्था बने हैं तो हमने मेहनत की है, मेहनत करके बने हैं। मैं एक सौ पैंतीस देशों को आदरणीय मोदी जी ने आपके वैक्सीन सप्लाई की है। पहले हमेशा भिखमंगे की श्रेणी में रहते थे, एक सौ पैंतीस देशों को फ्री ऑफ कॉस्ट, नेपाल को बाईस हजार करोड़ रुपए दिए, अभी बयालीस लाख बैरल तेल दिया है श्रीलंका को, क्योंकि किसी की भी अर्थव्यवस्था डूब जाए तो उसको मदद करना हमारा हिंदुस्तान का धर्म है। उनको अठारह हजार करोड़ रुपए दिए हैं सर्वाइव करने के लिए। तो इसलिए हमारा हिंदुस्तान हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान सोने की चिड़िया था, है और रहेगा, क्योंकि यहाँ पर कोई भी बहन बेटी के पास चार तोले पांच तोले से सोना का, जिस दिन भी मोदी जी आह्वान कर देंगे पूरे भारत के लोग आ, सोना इकट्ठा करके मोदी जी के चरणों में डाल देंगे, क्योंकि हिंदुस्तान आज तीस अठारह में से दस में आया, दस में पांच में आए, पांच में से अब तीसरी अर्थव्यवस्था विश्व की बन गई है। और आने वाले समय में तीसरी बार जब सरकार में नंबर एक की व्यवस्था होगी भारत, हम सबका लिविंग स्टैंडर्ड बहुत अप होगा, बहुत ऊंचा होगा। तो इसलिए आप देखते रहिए विश्व में अठारह देशों में रुपया चलने लगा है। पहले कहाँ चलता था, इनके काले अंग्रेजों के समय कहाँ चलता था? जो हमारे काले अंग्रेज कांग्रेसी थे, इन्होंने रुपया की कीमत डुबाई थी। आदरणीय मोदी जी तो इस रुपये की वैल्यू बढ़ा रहे हैं और आने वाले समय जैसे डॉलर चलता है, पाउंड चलता है, रूबल चलता है, वैसे ही रुपया विश्व में चलेगा।
जी बिल्कुल। और आने वाले जो चुनाव हैं, Rajasthan में भी आप दौरे कर रहे हैं, Rajasthan में भी चुनाव है आगामी दिनों में और केंद्र में भी चुनाव है, तो इन चुनावों को किस नज़र से देखते हैं? Rajasthan में कांग्रेस की सरकार है, bjp संघर्ष कर रही है, Rajasthan की जो जनता है उसका क्या मिजाज आप भांप पा रहे हैं?
देखिए, मैं अभी करौली माता मैया के मैंने दर्शन किए परिवार सहित, और उसके बाद मुझे जयपुर आना था तो परिवार तो अलीगढ़ चला गया, लेकिन मैं यहाँ कार्यक्रम की वजह से आया। तो मैंने वहाँ भी यही मांगा है कि Rajasthan में और देश में पुनः खुशहाली आए और ये राक्षस लोग जाएं, क्योंकि इन्होंने राक्षसी प्रवृत्ति यहाँ फैला रखी है। किसी भी लड़की का मर्डर हो रहा है, किसी भी लड़की का बलात्कार हो रहा है, Rajasthan में मैंने ऐसा कभी सुना नहीं था। इसलिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार स्थापित होगी आप सबके आशीर्वाद से, आप सबके सहयोग से, क्योंकि सब चैनलों को मो, मोदी मीडिया कह देते हैं, ये आप लोगों ने सुना भी होगा। आप भी जाओ चाहे कोई और भी जाए, सबको कहेंगे मोदी मीडिया। अच्छा काम करें तो मोदी मीडिया, और आप लोग काम सही नहीं कर रहे उसका अगर दिखा दिया तो साहब ये तो मोदी मीडिया। तो ये सब चीज़ें अच्छे कार्य का प्रणाम है जो देश में, प्रदेश में और Rajasthan में 110% भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी, भारी बहुमत के साथ बनेगी। इन्होंने कांग्रेस सोच नहीं, सोचा नहीं होगा ऐसी सरकार बनेगी। आपके माध्यम से यही और Rajasthan की जनता से यही अपील करता हूं, पुनः भारतीय जनता पार्टी की सरकार कैसे स्थापित करें ये आज से ही तय कर लो, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की सरकार रहेगी तो आपका सम्मान, मान, स्वाभिमान सब बचा रहेगा। नहीं तो ये काले अंग्रेज हैं कांग्रेसी, ये सब लूट ले जाएंगे, आपको बर्बाद कर देंगे।
यूपी की लोकसभा सीटों पर भी पूरी नजर है लोकसभा चुनाव में, तो क्या चैलेंजेस महसूस कर रहे हैं यूपी को लेकर?
हमारे साथ कोई चैलेंज नहीं है, हम 80 के 80 सीट जीतेंगे। मैंने 400 प्लस कहा है, पूरे देश में 400 प्लस में तो पूरे देश में भ्रमण होता रहता है, और हम उत्तरप्रदेश से योगी जी के नेतृत्व में 80 की 80 सीटें हम जिता कर देंगे आदरणीय मोदी जी की झोली में।
बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो ये थे राज्य मंत्री रघुराज सिंह जी, जो कि उत्तरप्रदेश सरकार में, योगी सरकार में लगातार दूसरी बार राज्य मंत्री का जिम्मा संभाल रहे हैं और साथ ही साथ इन्होंने khas mulakat में दावा किया है कि Rajasthan में सत्ता परिवर्तन होगा और केंद्र में फिर से मोदी सरकार बनने वाली है। khas mulakat में फिलहाल के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।